Hello friends, foodies and goodies fam में आपका स्वागत है। ये Navratri special है। इसमें हम सबसे पहले साबूदाना का वड़ा बनाएँगे। उसके लिए मैंने दो बॉयल आलू लिए हैं। ये आलू मैंने कल ही बॉयल करके रख लिए थे और फिर फ्रिज में रख दिए थे और उन्हीं को मैं अब कद्दूकस कर रही हूँ। तो आलू के साथ ही मैंने एक पनीर लिया है और जिसको उसको भी मैंने कद्दूकस कर लिया है और हाथों से इसको मैं मसल रही हूँ ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। और अब इसके अंदर साबूदाना लूँगी और साबूदाना मैंने आधा कप लिया है, जिसको कि मैंने ग्राइंड कर लिया है मिक्सी जार में ताकि वो बारीक हो जाए। और आलू जो मैंने कद्दूकस किए थे उसके अंदर मैंने नमक डाला है, काली मिर्च डाली है और थोड़ा थोड़ा जो मैंने साबूदाना पीसा है वो मैं मिलाती जा रही हूँ। उसका पाउडर अच्छे से इसके अंदर मिलाते जाना है और जैसे ही वो एक अच्छा सॉफ्ट डो बन जाएगा तब तक मैं वो मिलाती जाऊँगी। ऑलमोस्ट आधा कप जो है उसमें से थोड़ा सा बच गया है, बाकी सारा यूज़ हो चुका है। और जो मैंने पनीर कद्दूकस किया था उसके अंदर मैंने काली मिर्च, नमक डाला है और इसको मिक्स करूँगी इसमें। इसमें थोड़े आलू भी डाले हैं जो कद्दूकस किए थे। इसमें थोड़ा अदरक डाला है और थोड़ी किशमिश डाली है और थोड़ी हरी मिर्च। तो इस तरह से इसको मैंने फिलिंग के लिए रेडी कर लिया है। अब हमारी फिलिंग भी तैयार है और जो हमारा डो है वो भी तैयार है Sabudaana vada बनाने के लिए। तो अब हम जो है वड़ा बनाएँगे। जो मैंने डो बना के रखा है उसके मैं दो दो ऐसे पहले टिक्की की तरह बना लूँगी और बीच में फिलिंग डालकर दूसरी उसके ऊपर रख दूँगी और फिर उसको हाथों से गोल कर लूँगी। इस तरह से हाथों में लेके इसको मैंने राउंड की शेप में बना लिया है और इसी तरह से सारे बना के रख लूँगी। गैस मैंने ऑन कर दिया है और उसके अंदर ऑयल डाल दिया है फ्राई करने के लिए। जैसे ये हमारे ऑयल गर्म होगा तब तक हमारे ये वड़े जो हैं वो बन चुके होंगे। तो इस तरह से हमारे ये वड़े बन रहे हैं, फ्राई के लिए रेडी हो रहे हैं। बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी है।
तो ये देखिए, इस तरह से हाथ में लेके इसको फिर मैं गोल कर लेती हूँ। अब ये हमारा लास्ट वड़ा रह गया है, इसको भी हम बना लेते हैं फिल करके। ये भी हमारा बन चुका है। तो हमारे वड़े जो हैं ऑलरेडी बन चुके हैं, फ्राई होने के लिए तैयार हैं। हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। मीडियम आंच के ऊपर हमने इसको बनाना है और इसको हमने क्रिस्प करना है। बाहर से ये क्रिस्प हो जाएगा और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होगा। और ये जो घी है, ये ऑयल बहुत कम यूज़ होता है इसमें, ये ज़्यादा घी तेल ऑब्ज़र्व नहीं करता है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट भी करें। और कमेंट करके बताएँ कि आपने कैसे बनाए हैं और कैसे बने हैं। तो ये हमारे फ्राई हो रहे हैं। हमने इसको गोल्डन कलर का कर लेना है। तो ये ऑलमोस्ट हमारे रेडी हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे और इसको हम अब निकाल के सर्व कर देंगे। तो इस तरह से ये इमली की चटनी के साथ, खट्टी मीठी चटनी के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। ये बाहर से बहुत ही क्रिस्प हैं और अंदर से उतने ही सॉफ्ट, बिल्कुल ऑपोजिट, अनबिलीवेबल और टेस्टी भी बहुत ही हैं। और नेक्स्ट डिश जो है वो मैं नारियल के लड्डू बनाऊंगी। उसके लिए मैंने चार कप नारियल का चूरा लिया है। उसको मैं कढ़ाई में बिना घी के, बिना ऑयल के ही इसको ऐसे ही भूनूंगी। थोड़ा ही इसको भूनना है, इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये ज़्यादा क्वांटिटी में है इसलिए दस से एक मिनट लग गए हैं। अगर कम क्वांटिटी होगी तो कम टाइम लगेगा। अब मैं ये इसको निकाल लूँगी और इसी कढ़ाई के अंदर मैं मिल्क डाल दूँगी और मिल्क डाल के इसको गर्म होने दूँगी। और उसी के अंदर मैंने कंडेंस्ड मिल्क डाल दिया है और इसको थोड़ा गाढ़ा होने तक हमने पकाना है।
अब उसके अंदर मैंने थोड़ा सा येलो कलर डाला है और साथ में ये जो नारियल का बूरा था, हमने भुना था, उसको भी बीच में डाल दिया है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब ये हमारे लड्डू बनाने के लिए बिल्कुल रेडी हो रहा है। इसके अंदर मैंने दो चम्मच घी डाल दिए हैं ताकि इसमें शाइन आ जाए और फिर ये कढ़ाई को भी छोड़ने लग जाएगा। अब ये हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं इसको एक पैन में निकाल लूँगी और उसके बाद हम इसके लड्डू बनाएँगे। तो मैंने हाथ में ऐसे ले लेकर इसको ऐसे ऐसे रोल कर कर के दबाकर अच्छे से इसके लड्डू बना लिए हैं। और ये भी बहुत ही टेस्टी बने हैं। आप भी ज़रूर बनाएँ और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि कैसे बने हैं। तो मेरे सारे लड्डू तैयार हो चुके हैं, आप भी ट्राई करिए। Thanks for watching.